आपके माँ तो ये चाहते थी कि आप लेक्चरर बने, प्रोफेसर बने, लोगों को पढ़ाएं, ये कहां से आप ड्रामा का बूत कहां से सवार हो गया? मेरी माँ तिपिकल मिडिल क्लाज जसे सब की एस्पिरेशन होती है कि कन्वेंशनल जो एक रिस्पेक्टेड प्रोफेशन होते हैं, वह चाहती थी कि मैं उसको अपना हूँ, मैंने कोशिश की लेकिन मैं बहुत जल्दी मुझे रेलाइज हो गया कि मैं ये बोरिंग है मेरे ल जरू की है और सडनली मुझे लगा कि ये क्या है, इसे मुझे बहुत आकरशित किया, मुझे सम्मोहित कर लिया एक तरह से, और आपने दो बार जूट बोला, एक बार एडमिशन लेने के लिए और एक बार मा को ये बोलने के लिए कि हां मैं पढ़ क्या हूँ और ही है, और इसको आने के बाद पूरी पॉसिबलिटी है कि मैं यूनिवस्टी में लेक्ष्टर बन जाओंगा, तो उनको ये एक, और उस वक्त कहना मेरा ज़रूरी था कि मुझे एनिस दी जाना बहुत ज़रूरी था, इस वन आप कह रहे थे कि कभी-कभी पैसे के लिए काम करना पड़ता है, और जब पैसे के लिए आप काम करते हैं तो आपको दुख होता है, पेंफुल होता है, लेकिन हमारी इंडस्टी की परमपरा तो ये है कि हर बड़ा स्टार सिर्फ पैसे के लिए ही काम करता है, मेरा मानना नहीं है कि हर बड़ा स्टार पैसे के लिए ही कर वाले ने मुझे इस इस मिशन के साथ भीजा है, मैं परंपराओं पर सवाल उठाओंगा और तोड़ने की कोशिश करूँगा थी उड़ में आवेभिद दाओंगा थे उड़ने की का इसलाओंगाओंगा थेहए भीजा बच्छ क्या है the same thing he must be able to tell us you are not interested in projecting your own personality that bores you that gives you nothing to look forward to that when I came to industry people used to advise me when you I should I show them my photo session or something you know or my photograph from different series say are two parts of my leg-leg-leg-leg-leg-leg-leg-leg you can make an image and build up it now you can see that the director is confused that this is what it is what it is what it is so that and that is very boring when you build up this image and you keep pumping it you keep pumping it and what the relationship between that that image in the and the audience is that I am here and you are there and I am looking at you like you know you are aspirational and you are like you know beyond us that is very boring for me I'm this strange dichotomy that you are in a profession where you attract attention but I don't like it when it comes to me that's why I want my the attention of the audience to go to the character what he's doing you know what what if I'm doing pantsing I want them to their attention to be directed to that complain what that story is complaining a emotional complaint which is he's trying to tell the audience that you know we don't have respect for talent so the my I want them to direct their attention there not me at me give how I did it and you know oh fun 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 that boards me so I think that's a similar thing must have happened in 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 that uh phase I don't know as far as if you are looking at the इमानदारी से सीखने की और सो करने की कोशिश की फिर मुझे थोड़े दिन में इतना इतनी बोरियत हो गई मुझे लगा कि मैं जिंदगी में सिर्फ पैसे के लिए काम नहीं कर पाऊंगा मेरी मेरी आत्मा को उसमें इन्वाल होना जरूरी है तो मैं ढूंड रहा था क्या सकता हूँ लेकिन फैमिली के लोग तो आपको फिल्म देखने भी नहीं देते थे बहां परंपरा कि कोई फिल्म देखने भी नया जाए इतनी समझते थे इतना गिरा हुआ हूआ का मैं तो मैं मैं अपनी माँ को करने कोशिश की कि मैं इस नाचने गाने नहीं जाओंगा इंडस्ट्री में मैं थोड़ा कुछ अच्छा काम करूंगा लेकिन उनके समझ में निया है वो कभी माने नहीं लेकिन मेरे अंदर की आवास थी तो मैंने पूरी करना इसको लाजबी सम्झागा आपको जजीर की पर्फॉर्मस अच्छी लगती है अच्छी लगतीगो जजीर का इसको कि वाजीर का यूर्मस नातल वम्बे आखा बढ़े इसन प्रफॉर्मस जेर का इस्टाप ड्र्फॉर्मस यहीं अधियर कैंछवात प्रफॉर्मस अग्दिननसीर शाव एते सेट के आशके मन में ये रहा कि मेरे जैसी शकल का आदमी हिरो कैसे बन जाएगा Actually, वो बहुत पहले था जब मैं सोच रहा था Contemplate करता था कि मैं actor बन पाऊंगा क्या तो मैं किई बार देखता था कि मेरी सूरत किसी से मिलती है मेरे जैसा कोई actor बना है क्या तो doubt वो रहता था जुरूर लेकिन बात में जब बन गया तो मुझे अंदादा हुआ कि सब टेड़े बांके सब बन सकते हैं अक्टर तो ज्यादा तर सुपरस्टार जो है वो कभी भी कन्वेंशनल तरीके से गुड लुकर्स माने नहीं गए हैं चाहे वो राजिश खन्ना साहब को ले लीजे चाहे मिताब बच्चन साहब को ले लीजे चाहे दिलिकुमार साब को ले लीजे मैं अपने आपको कंपेर नहीं कर रहा हूं से लेकिन मैं एक पॉसिबिलिटी बता रहा हूं कि आदमी की अंदर की शख्सियत जो है वो ज़्यादा असर करती है लोगों पे बजाय कि सिर्फ लुक्स इर्फान के अंदर वो जो 20-25 साल पहले जो इंसेक्यॉरिटी थी वो सब कंप्लीट हो गई वो साटिसफाइड हो गई इंसेक्यॉरिटी थी मेरे अंदर और ऐसा नहीं है कि मैं पैसे के लिए नहीं करता हूं पैसा मेरे लिए इंपॉर्टेंट है लेकिन पैसा मेरा प्राइम अबजेक्ट नहीं है अगर मुझे सिर्फ पैसे के लिए कुछ फिल्म करनी पड़े तो मेरे लिए वो तकलीफ दे एक्सपिरिंस होता है लेकिन मुझे मेरे काम का मेहनतारा ने मिले वो भी तकलीफ दे होता है पहले थी इंसेक्यूरिटीज और पहले वो इंसेक्यूरिटीज मेरे साथ क्या कर रही थी, मुझे किस तरफ लीड कर रही थी उनको जरूर मैंने डील किया है, मेरी जरूरतों को मैंने जरूर कम किया है पैसे की जरूरत होती है, पैसा आप जिंदगी को आसान करता है, बट पैसा मुझे ड्राइब नहीं करता है, पैसा मेरे इस्तिमाल की चीज़ है, मैं पैसे से इस्तिमाल नहीं होना चाहता है। और आप हीरो बनना चाहते थे, मैं खलनाय की खलनायक बनता रहूं यह मैं नहीं चाहता था, कि कुछ और बनाओ, खलनायक कर दिया आपने, अब कुछ और करेंगे हैं। आपलनायक करेंगे हैं। प्राइब आपने अचीज़ हैं। यह यह थो आपलनायक करेंगे हैं। कोई इच्छा बाकी है इर्फान की या सब कुछ मिल गया ऐसा ना हो तो अच्छा है कि सब कुछ मिल गया मतलब मुझे तो लगता है कि मैरी अभी शुरुआत है मैंने अभी देखना शुरू किया है समझना शुरू किया है ये तो जिन्दगी अप खोलेगी अपने आपको उमारे साथ इर्फान ये सही है कि बुम्मई में जब आपको काम नहीं मिला और जो काम मिला वो आपकी पसंद का नहीं था तो बोरिया बिस्तर बांद के आप वापस घर जाने को तयार हो गए थे मैं एक्चली बोर हो गया था बहुत और मैं बोरियत नहीं जहिल सकता मैं इस काम में इसको काम नहीं बनाना चाहता ये जो मेरा विधा है जो भी मैं सीख रहा हूँ जो भी कर रहा हूँ इसको मैं काम की तरह नहीं ले सकता काम की तरह लेता ही लेकिन उससे मुझे मज़ा आना जरूरी है मेरी आत्मा जिन्दा रहना जरूरी है तो जहां जिस हाल में जिन्दा रहेगी वहां जाओंगा इरफान के खुद की क्या USP इरफान को लगती है मैं उसको इनलाइज करना चाहता हूँ कुछ मिस्टरीज होती है आदमी की और वो वो मिस्टरीज बनी रहनी चाहिए वो क्यों वख करता है क्यों नहीं वख करता पिर व आदमी की टेंडेंसी होती है कि उसको फारूला बना ले उसको रिट करने लग जाए अब जिसे मुझे कई बार कोई अगर तेक में अच्छा कि अब प्रश्रेट नहीं तो नुए कि अब भी आजा है विए और इंट टूर चल रहा था कि यह वेटिटीक अब हुआ आपका यह भी ख्याल आया कि यह मैं क्या कर बठा नहीं तो नहीं है नहीं मेरे नसीब में दिधी सोट इब ड़िए I think मैं कफन मान गया था, मेर पास वार, there was no other way to survive, people suggested me when I told them my well-wishers, when I disclosed my inner plans that I want to go to drama school, they said, okay, you go to drama school, first do your MA, take a job as a teacher or something and then you pursue your, I said, no way. I was too driven to learn the craft, if NSD wasn't there, if you wouldn't have been there, I don't think I would have come here, so NSD was something, you know, which I wanted to go and I was not eligible to go because I didn't do too many plays, so, you know, I just filled, you know. कभी ये भी शिकाइट रहती है कि मैं अंग्रेजी उतनी अच्छी नहीं बोल सकता, जो नहीं बोल सकता तो नहीं बोल सकता उसमें क्या है? मुझे, actually, जब मैं उतना popular नहीं हुआ था, मैं बंबई में struggle कर रहा था, तो मेरे अरीपकरी वाले लोग काफी कहा करते थे, कि if you want to break in, you should try to learn English, you should look like English class, you should look like elite. और मुझे इस बास से बहुत problem हुआ करता था, मेरा मानना ये था कि language आपको elite नहीं बनाती है, language आपको सब भी इंसान नहीं बनाती है, language तो कोई भी बोल सकता है, आपके अंदर क्या है, वो ज़्यादा माहिन रखता है. घ्रापत काम सब बनाती है, तरहर करता है, भी जो कि अो सब्सक्राइन वो ड में करता है, कि पonstividad में रसे पराखता है, and if you want to experiment, if you want to do some changes or if you want to take time, if you want to behave in television, they don't allow because it takes time or time is money for them. They say line bolo, jaldi line bolo, line bolo, line bolo. So how did you keep yourself going through that phase? Because it must have been really tough. How did you manage to not turn bitter and become one of those, you know, drunken complainers who cursed the world? Because you had a very long phase of, you know, struggle. What kept you going? Only thing that, you know, I was not satisfied with my own performance. And I kept working on it and when I came to films from drama school, I never liked myself. I never thought that, you know, I am there, I am not experiencing the moment. Nothing is happening to me. I am manipulating things. So that seek, that quest kept me going. And when I got bored of acting, then things started happening. When I got bored completely that, you know, I am bored with the dialogue, I am bored with the situation, then suddenly something, some ease came in my, you know, behavior on the screen. And then I started feeling glimpse that, you know, this is it. इर्फान अपनी लिए क्या उबीद रखते हैं अगले साल लोगों को engaging, entertaining, viable cinema, ऐसा cinema जो उनकी यादों में रहे, ऐसा cinema जो उनकी दिल को गरम करे, ऐसा cinema जो उनके बारे में कुछ सच्चाईयां बताए, ऐसा cinema जो उनको खूब entertain करें, ऐसा cinema जो उनकी देखें तो उतनी ही चाओ के साथ देखें, और ऐसा cinema जो cinema hall से जब वो वापस लोटें, तो वो कहानी उनके साथ रहे, हफ़ते हफ़ते बर रहे, और वो फिल्म उनसे बातें करती रहे, मैं ऐसा सिनेमा नहीं करना चाहता है कि आप गए थे और बाद में पच्टाएं, दूसरे दिन आपको अजीब सा लगे कि यह क्या हो गया, मैं ऐसा चाहता हूँ कि जो एक लम्हा आपके साथ रहे, वो यादगार बना रहे और उसे खुझबू मैकती रहे आगे तक, ऐसी मेरी खुआइश है, ऐसा मेरा अंदर से डिजायर है, और उसी तरफ में कोशिश कर रहा हूँ, और इसलिए मैं कहानिया डूंटा हूँ, तो यह कहानी सुनाने वाले मुझे मेरे लिए बहुत जरूरी होते हैं, और मैं अपने लिए यादगार समय क्रीट करना चाहता हूँ, कि जिन कहानियों को मैं करूं तो मेरे लिए एक स्पिरेंस हो, और देखने वालों के लिए भी एक स्पिरेंस हो. decentral. But was there at anytime any feeling of desperation, any feeling of regret, any doubts about yourself? yourself doubt was when I was I I this this thought came in my mind that I can I become an actor but the way I saw your performance it was not a doubt that whether I could become an actor I knew that there is a possibility I can become an actor but whether do I fit in so I used to watch myself and I used to find similarities between other actors कि मेरा फेस से मिलता है गया, अरे हान मिठुन से मिलता है, तो मैं बन जाओ हुआ एक्टर, so those kind of things, you know, those were the doubts, but I also used to imitate Mriggya's dialogue, because Mriggya में he was not, you know, Mriggya was not a chocolatey boy, he was playing Nexalight, so I taped his dialogue and I used to, you know, repeat it. आपका जो perception है, वो ये क्यों बना हुआ है कि आप इंटिलेक्च्वल किसिम के actor है, आप acting करेंगे, आप स्टार नहीं बनना चाहते हैं? स्टारिजम मेरे लिए बहुत फैसिनेटिंग चीज है नहीं, स्टार के लिए एक चीज बहुत जरूरी होती है, कि वो ओडियन्स को ये बताए कि he superior than them, वो मुझे कहीं बहुत भात ही नहीं हो बात, मैं super human प्ले करने के लिए नहीं आया हूँ, कोई कहानी मिलेगी कभी करेंगे for a change, जरू करेंगे, लेकिन मैं I cannot continue doing roles जो के audience को ये बोले के आपका दरज़ा चोटा है, मेरे दरज़ा बड़ा है, मैं आपसे बहतर हूँ, चुना नहीं, आपको मिला नहीं, ये दोनों बाते हो सकती हैं, तो इसके कारण कहींगे कि you know I don't want to do it, हुआ हम पैमाना के लिए ये ख़ेंगे करेंगे हैं पैमाना हमेशे एक सा स्चह नहीं रहता है ये किसी भी pawh 선ण मेर धूल शीघ गॉसमें थानने के लिए नहीं आया है, हम पैमाने का श्यें पदलने के लिए हैं incredibly how much when you were a kid before you went to drama school and all did you see yourself in popular Hindi cinema as a hero in your imagination the most I could go was Danny sure Danny was one of my inspirations और जब आपको देखा तो हमारी जोती जगल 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 जगल, हमने का अफ तो पॉसिबला है, अफ तो पहुंची जएंगे and it was not like you know you are trying to project your image, you are trying to reflect something which we were not aware you are showing a reality, मैंने का यही पॉसिबलिटी है इसी से you are getting work मैं तो फर रियालिटी के घुजा हूँ अंदर और मैं तो मतलब दान तुलवा लूँगा और यह कर दूँगा और वो कर दूँगा so I thought you know there is a way I could possibly you know I could do it filmic minutes filmic minutes filmic minutes filmic minutes कि आप उसको पहली बार भी नहीं जिखते कुछ फिल में ऐसी हैं जिनको कि मैंने कभी देखा ही नहीं करने के बाद वह दबिंग स्टेज पर ही मैंने डिसाइड कर लिया कि यह फिल्म जो है मेरी कलती थी और मैंने उसको कभी देखानी यह आज ता नहीं मसलन में बताना कर लिए को प्लान जब तक कि आप वह एक्सपीरियंस नहीं कर लेंगे बार जिंदगी आप उसको लाती रही बार गुमा गुमा के वह चैलेंजिस आप सामने पेक ती रहें आपको उन चैलेंजिस को रिलाइज करना जरूरी है उनको समझना जरूरी है अब फ्रस्ट्रेशन हुआ आप फिल्मों के लिए गये थे और टेलेविशन करने लगे तेलेविशन उसो मजबूरी में करते रहे क्योंकि फिल्में जो जिस तरह की बन रही थी वह अच्छा हुआ मैं उस तरह की फिल्मों मैंने नहीं किया वो बहुत ही डाक पीरिट था अब जिनमा का क्योंकि वी सिया आजू का था और फिल्में जो है मिडल क्लास कट चुका था था सिनेमा से सिर्फ फ्रेंड बेंचर्स के लिए फिल्में बनाई जा रही थी और बहुत ही प्रूड फिल्में थी तो अच्छा हुआ मुझे उसमें चांस नहीं मिला एधिंग म मुझे जिन्दगी प्रपेर कर रही थी इस दोर के लिए और टेलिविजन से अच्छा यह हुआ कि उसमें मुझे मुझे मौका दिया अपने क्राफ को प्रेक्टिस करने का कि आपकी फैमिली में जो टिपकल मिडल क्लास फैमिली उसमें भी 20-22 साल पच्छेस साल पेले तो लोग फिल्मों को तो बड़ी हेद रिष्टी से देखते हैं तो उसमें कैसे फिर आप निकल कि आया या टीनेजर थे एक सपना देखा था और वो इतना अंदर का फोर्स इत कि मैंने डिसाइड कर लिया था मुझे जाना है अच्छी नदर से नहीं देखा याता था सिनमा को लेकिन मैंने जिस नदर सिनमा को देखा था उसने मुझे इतना अकरशित किया था और मुझे लगा था कुछ अजीब सी मिस्ट्री है इसके अंदर इस लोग कर रहे हैं यह इस इमोशन में चले गए हैं और यह जिस तरह से इस सीन को जी रहे हैं उस पर मुझे बहुत समोहित किया था और मुझे फिर अपना जब गोल दिग गया तो फिर कोई भी रोकने की कोशिश करे मेरी माने बहुत कोशिश की रोकने की उन्होंने यह भी कहा कि तुम चले कर लो निकाह कर लो पर चले जाओ मैं नेगा कि मैं नहीं कर पाऊंगा मैं इस वक्त अपना जो है अटेंशन बांट नी सकता क्योंकि मुझे मेरे अंदर बहुत एंग्जाइटी थी सीखने की तो मुझे पता नहीं था कि मैं सीख भाउंग ऑनि मैं देख रहा था बड़े बाट नी जीच्टा था तीच में वाट नी को सीक्ते है ती लोगे कि आप तक में आप्रेशने मे बाटनी शिपता था में वाटना मूँड़ और डॉप प्रेशने के ऐरे लिया आपिनहीं मैं आप आप्रेशने में नीयुट है problem so I told her that you know I'll come back and I'll become please I'll do a big job, I'll do a big job there and she said what will you do I said okay I'll become a professor in drama school in Jaipur so he got convinced then she came to drama school then she saw that it's a college where people study so she got a little settled but still she hates it I'm going to go now and I'll tell you something else I'll do something else I'll ask you what I'll do, I'll do something else, I'll do the whole thing here when I live with my brothers, what are you doing? one day Miran Ayer was going to go on the namesake I looked at her in the premiere, everybody was there, the whole industry was there and she was there, I saw the whole film and I thought that you'll have a lot of fun and you'll feel good and you'll get out of it, what did you feel? I thought that my head was a little bit, I thought that was a little bit I thought that was a film, how did you feel? who is your director? I said that he'll be there, he'll get out of it, he'll get out of it, I'll tell him what I'm saying I thought that was a little bit for my child to kill me पान सिंह तो मर्क फिल्म को बनने में आठ साल लग गये थे तक्रीब बनने में नहीं है उसकी उसकी एक सपना देखा था एक आर्टिकल उने पढ़ा था दिक मांशु ने और उसके बाद उनकी मन में इच्छा हुई थी कि जो पहली फिल्म मेरी होगी वही होगी आठ साल तक यह जद्दो जहे चलती रही कि पांसिंग के बारे में कुछ पता चल जाए कहीं कुछ लिखा हुआ हो लेकिन पुलीस रिकॉर्ड के अलावा और कुछ था नहीं और यह कजीब सी बात है कि जो आदमी नैशनल चैंपियन रहा है कई बार उसके बारे में कोई रिकॉर्ड इ हाँ वीहर में गुंग गया है और एक डगायत के नाम से लोग जानते थी तो उसको सोर्स करने में उनकी इन्फोर्मेशन पता करने में और किस ऐसा प्रोड्यूसर ढूनने में जो कि इस रिसर्च को स्पांसर कर सके उसमें टाइम लग गया है और फिर बनने के बाद भी वह थोड़ी सी दिक्कते हैं थी असकी आपको जब अवार्ड मिला तो क्या आप एक्सपेक्ट कर रहे थे इस पिक्चर के लिए कि अट लिस्ट आप हर फिल्म में ऐसा एक्सपेक्ट करते हैं कि आप जितना कुछ है उसकी गुंजाइश है उसको पूरी तरह से एक्सप्लोर कर रहे नहीं गा सकता कि वो किस तरह से क्या चीज लोगों को पसंद आएगी क्या इसका फॉरमिल नहीं बनासकते हुए हलागे हमारी टेंडेंशी हम फिर फॉरमिला बनाते हैं यह होगा यह होगा यह उगा फिल्म चलेगी लेकिन हर बार फिल्म यह सर्प्राइज करतेती है पान सिंग तो मराज से चार साल पहले बनी हुई होती, तो क्या इस तरीके से उसे रेकेगनिशन मिलता जिस तरीके से अब मिला है? मुझे नहीं लगता, चार साल पहले इसको इसी तरह का रिस्पॉंस मिला होता, ओडियन्स अभी मुझे लगता है बहुत भूकी है, अच्छा और फ्रेश एंटर्टेइन्मेंट के लिए, मुझे लग रहा है कि अभी इंडस्ट्री ओडियन्स की एक्स्पेक्टेशन से कोप इतना ओडियन्स में इगरने से, फ्रेश कहानियां सुनने का, फ्रेश ट्रीटमेंट देखने का, तो और तेजी से बदला है और यह नई जो जनरेशन आई है, इसे लिए आप देखेंगे बहुत सारी फिल्में जो हैं, अनकन्वेंशन फिल्में, वो पसंद आ रही हैं लो लुक में, आपकी अप्रोच में, सब में एक कन्वेंशनल चीज नहीं है, और Bollywood हमेशा से काफी कन्वेंशनल रहा है, शुरू में मैंने सोचा था, अक्टर बनने का, तो मुझे जुरू लगता था कि मैं लिमिटेशन है, लेकिन मैं इस बात से इतिफाक नहीं रगता, औ थोड़ी बुरियत भी हो सकती है, आपको देखते ही, वो थोड़ी देर के लिए ठीक है, और मेरे लिए कभी भी सिनुमा जो है, अपने आप को खुपसूरत दिखाने का मादERS मु ri-ो समझा है, मैंने अपने आपको इक्सप्लॉर करने का मादERS म समझा है, कि मैं इसके फैशन परेड नहीं और इस बाती क्लारिटी मुझे बहुत पहले हो गई थी और अगर नहीं हुई होती अगर मैं उस तरहां से करने के लिए आता तो मेरे हाव भाव मेरे लुक्स बदल गए होते मुझे कई बार ऐसा भी लगता है कि हमारी इंडस्री में फिल्मेकिंग जिस तरह की है और जिस तरह कहनिया बनती है उसमें एज होने को बहुत रिस्पक्फल तरीके से ग्रेसफुली आत्मी एक्टर जो हमारे हाँ का ग्रेसफुली एज नहीं करता है उसको जो हमेशा यंग दिखने का एक प्रेशर बना रहता है इससे भी आगे निकलेगी इंडस्ट्री जब एके कहनियों में इतनी कुझाईश होगी कि हर तरह के हर एज के लोगों को के साथ वा इंसाफ कर सेगे When I came to Bombay, Mumbai, that time that whole parallel cinema movement was dying down. It was just taking its last breath and I became part of it. I did one of the film with Govindji and then it was Mahayam, it was all for front benches, you know, Akshay Sunil Shetty's door started and you know, I was waiting, if I could get a part, two-minute, three-minute part, you know, in any film, I was eager to do that. Just become a henchman of somebody because I came here to do cinema. But I was consumed by television and television was very boring. So, I used to wait and I used to hear things like Subhash guy is talking about me, kyaari, ye ladka khaon hai si Rebhu? And I used to wait a few days, his phone is coming. And it never happened. So, my only struggle, the interesting thing is when I came to this Mandi, Film Mandi, my only struggle was to sustain my inspiration. Because there was nothing around. In Delhi, at least you have cinema, you have theatre, there were so many things to get inspired. And that time I realized that it's not my inner call to be an actor. It's a cultivated desire to become an actor. And that's why I had to keep my inspiration going. So, the first thing I did from my first earning, I bought a VCR. And then I started watching, you know, to keep myself, you know, just to engage or not to get bored by my own profession. That was my struggle and it was a long struggle. You know, you can see 100 crores and this kind of things very condescendingly. You should see it. You should see it below. You say, no, I don't have any meaning. You should see it. Why? Because it's a story. My film has 5,000 crores, business. Life of pie, you will see it. It's a big business. But the story is that you have gained so much money that you have gained. So, what can be a huge loss from it? If it's a big influence and it's a big influence. If it's the same thing, then I don't think that any star will love it. If you ask them from their hearts, they don't do it. This is the only thing in the media. There is a role in it. There is no one who has a line or a line. So, it's not a star that I'm talking about. A star is not saying that my film got 200 crores. But you don't think that there is more branding and marketing. It is also a star. And even more, it's a rate. It's more price. करते हैं हान तो इन लोह को सुट करता है वह यह बोल के जादा प्रैस लेते हूंगे आपना जन्या थैलाने यह नहींस проблемы जंद फालए पर्लॉडड़क्त है फाल यिस अन्य जिए फॉत्त करता हैं एक थीया नहींद चीजी है ये मेरा अप्रोच मुझे उसके अलावा क्या मिल रहा है वो मेरे लिए ज़रा ज़रूरी है मैं क्यों इस फील्ड में हूँ पिछले दो साल आपके लिए बहुत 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 ही अच्छा रहा है पादमश्री भी मिला आपको उससे भी आप समानित हुए और फिर नैशनल फिल्म अवार्ड भी वैसे आप अवार्ड्स के बहुत ज़्यादा खिलाफ रहते हैं जो खासकर के फिल्मी अवार्ड्स है उ प्रिलाफ रहें मुझे तरह का तोड़ा सा कंसर होता है जरूर के हमारे हमारे यहां इसे अवार्ड्स क्यों नहीं है जो जिसके मिलने पर आपको लगए कि यह एक वाकी टैलेंट पे ठपा है कि इन्हों रिकरनाइस किया क्रेडिबलिटी अवार्ड्स की नहीं है तो उसका आपको तकलीफ जरूर होती है आप अवार्ड्स फंक्शन में भी नहीं जाते हैं क्योंकि फंक्शन भी एक ही तरह से होते हर फंक्शन एक फंक्शन आपने देख लिया वो वैसे हर अवार्ड जो है उसको रिपीट करता है उसी तरह के फंक्शन होते है वही नाजगाने होत तो हमारे लिए entertainment है नहीं तो यह होते से होगा कोई ना कोई अवार्ट जुरूर रसा है आपको नहीं नगता कि आप उस इंडस्ट्री में है जहां पर यह सब चलता है और फिर भी उससे आप अलग रहने की कोशिश में रहते हैं वह बिल्कुल ऐसा नहीं है कि मैं उस इंडस् जो चीज मुझे लगती है मैं उसको चुपाने में यकिन नहीं रखता है और इसी से पर बहतरी भी होती है और का अग्रिजिजम चाहिए होता है इंडस्ट्री इतनी स्ट्रॉंग है इस तरह का मुल्क है क्यों क्रिडिबल आवार्ड नहीं है यह तापको तकलीफ होती इस अच्छी यह बताईए पात्मश्री जब आपको मिला तो क्या वाज़िट अ बिग सर्प्राइज फो यू मेरे लिए बहुत ही खुशी की बात थी बहुत सर्प्राइजिं था इस तरह का जब रिकनीशन मिलता है आपको तो वह बहुत जैन्मिन होता है और खुशी भी कि इन्हों कैसे मिल गया और इतनी जंदी कैसे मिल गया इस तड़ी की बाते जब आपके क्रिटेक्स करते हैं कहते हैं कहा होगा लेकिन मुझे लगता है कि ऐसे वक्त में आवार्ड मिलना अच्छा है जब कि एंजॉय कर सके आत्मी मैंने कही लोगों को ऐसा भी देखा जो बचारे वीलचेर पर आये थे वाड़ लेने के लिए उनको पता ही नहीं था कि इस अवार्ड का मरने के बाद मिल रहा है तो अच्छा है इस ताइम पर मिल गया उसको एंजॉय तो कर सकते हैं कम से कम यह उसको एक इंस्पिरेशन का सूर्स तो हो सकता है और ऐसे वक्त